तू ही सागे है तू ही किनारा डूंडता है तू किसका सहारा आपने वात करी रहा हाता खली जिब्रान ना जिवनने रुक्षो पासे बेसुम ने ए रुक्षो ने ए प्रकृति ने सांबळता रहूं एमाथीच क्यारेक अडम्य इच्छाने वश्थई अभिवेक्त थाउं एकले लखूं औने चीतरवूं ग्यार वर्षे जिब्रान माता बेनानी बहनों औने एक साव का भाई साथे अमेरिका जईने बोस्टन शहर मा वसे चे पन बेवरस बाद अर्बी साहित्यनों अभ्यास करवा माटे तेने एकलाने भतन पाचा फरवानू बने चे त्या एमेरिक सुधी भनी ले चे अने साथो साथ मात्र जिग्णा साखातर तबीबी शास्त्र अंतर्राष्ट्रिय कानून धर्मनों इत्यास अने संगीत जेवा अभ्यास क्रमनी बहारना विश्यों अभ्यास पन करे चे जगते खली जिब्राने जे सर्जन थी आजे पन छाती सरसा चांपी राख्या छे ते पुस्तक प्रोफेट नो पहलो खरडो अर्बी भाषा मां पंदर वर्षे त्यमने लख्यों छे तो सत्तर वर्षनी उम्बरे जिब्राने इसलामना उद्भव पेला थाई गयल कवियो इत्यासकारों फिल्सूफ अने अर्बी भाषाना कवियत्री नी कोई तस्वीरों त्यारे मोजूद न होवा थी पोतानी कल्पना वडे एमना चित्रों दोर्या मात्र सत्तर वर्षे जिब्राननु पहलू पुस्तक स्पिरिट्स रिबेलियस निलेबेनों ना पादरियो तरप्ती भयंकर अने तरुणोंने बगारदारू जाहर करवा मा आवे। बैरुतनी बजारमा तेनी होडी थाई जिब्रानने संप्रदाईनी भार मुक्वामा आवे अने तुर्की सामरज्ये तेमने देश निकालनी सजा फर्मावी। वीस वर्षनी वैसुदीमा तो माता भाई अने एक भहनना अवस्षान थाई गया। पन ते भांगी ना पड़ियो। त्याने दुखने पीछी नामा ध्यम थी रंगो ना सत्वारे कागलने केनवास परुतारवानू शरू करियो। कलाप्रेमियो आ चित्रो थी अवाचक रही गया। नसीबना बेली जिब्राननू एक चित्र प्रदर्शन चालतू हतू त्यारेज लागेली आगने कार्णे। जिब्राननो समस्त चित्र संग्र पस्मिपूत थे गयो। पन जिब्रान तो उपड़या पारिस। चित्र कड़ानो बदू अभ्यास करवा। एमना लगबक गरेक पुस्तक मा त्यमने चाहते दोरेला चित्रो छे। ए चित्रो नी आलेखन पत्तती कास प्रकारली छे। मनुष्य आकृतियो बधी दिगंबर छे। जिब्रान जिवननी पान खर्मा लखे छे। आई केम तु दिस वर्ड तु राइट माई नेम अपन दे फेस अफ लाइफ विद बिग लेटर्स। हूं जिंदगीना चेहरा पर मोटा अक्षरो मां मारू नाम लखवा आज जगत मा आवे ओचू। दस वर्स नोहतों त्यारे जिब्राने परवतों अने मठों मां रजल पाठ दर्म्यान तेनो खपो बांगयो। अठवाडिया सुधी पतारी मा रेवानी सजा थाई ते समय पहली वकत आंतरिक उर्जा अने चैतन यना स्ट्रोत नी जिब्रानने अनुपूती थाई। पितानी नादारी ने लिधे वधी संपत्ती जब्त थाई हाते। कार भी गरीबाई ने लिधे माता साथे साववेगिक औने चेतसिक नातो गेहरो बिल्या। समग्र जीवन दर्म्यान तेनी माता ना खपापर ना जीवन औने परिवार नो बोज जिब्राने पन उचक्यो। माने दिक्रा वच्चे प्रगार चेतना नो समब्ध बंधा दो। तेथी जिब्राने लख्यू। समग्र मानव जातना होट परनो सुन्दर तमशब्द इतले मान। तेनी मातेना दिक्राने बराबर ओड़कती। जारे खलील कल्पनामा के रंगोमा खुवाएल होई। आने कोई आवी ने तेना विशे पूछे तो नाक पर आंगडी मुकी ने कहती। ना, ना, शांती राखो। ते अही नथी। आटली निर्मल कालजी पामेलो भड़क मोटो थैने लखे छे। तमारा बढ़को ये तमारा नथी। तमारा द्वारा आवे छे, पन तमारा मथी आवता नथी। अने ते तमारी सोड मा रहे छे, छतना ते तमारा नथी। तमें एमने तमारो प्रेम भले आपो पन तमारी कल्पनाओ नहीं कारण तेमने एमनी पोतानी कल्पनाओ छे प्रेम पोता सिवाई विजू कशुम आपकतो नाथी औने पोता सिवाई विजा कशा माथी लेतो है नाथी प्रेम कोई ने ताबेदार थतो नाथी औने कोई ने ताबेदार बनतो नाथी कारण प्रेम प्रेम ठीच सम्पूर्ण चे मात्रप पोते कृतार्थ थवूं ते सिवाई प्रेम ने कशी काम ना न थी चिब्राने 845 मा योसेफ दिब्ज नामना फादर द्वारा स्थपायल मेरोनाइट कोलेज मा प्रवेश्ली दो कारण तेने अर्बी वांचता आवर्तू हतूं पन लगता नहीं अहीं तेना गुरु फादर युसुफ फ्रदाद ना टेबल पर पहले दिवसेज एक चिथी लखी ने तेमने मुकी तेमा लख्यूं त्रण मैना मने कशुन न पूछता त्यार बाद इच्छा थाई ते बदूज पूछ्चो फ्रदादे तेने कयूं शिखूं ते एक सीडी छे शिखनारे एक समये एककज पगतियू चड़मू पोले त्यारे श्याम औने कत्थाई आको बढ़ा जिब्राने तेने रहस्य भरो जवाब आप्यो पंकियों ने उड़वा माटे सीडी नी जरूर परती न थे जरा वीचारिये आजनू बालक आपने आवोज कहीं जवाब नतिया आपतू कुण कहें छे के जिब्राननी विदाई थाई गें छे खलील जिब्रान क्यांक चे आपनी आसपास कोई बालक नी चमकती आखो माँ कोई भूलकाना दुभाका माँ कोई टिखली दोरेला चित्रों माँ अने कहें छे तेरी परवा करता हूं में तू ही सागर है तू ही किनारा डूंडता है तो किसका सहारा डूंडता है तो किसका सहारा